हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कविता और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ छोले कुलचे। कुलचे की रेसिपी तो मैंने पहले भी पोस्ट की थी, तो आज हम छोले बनाएँगे। तो आज के आप मैं इस वीडियो में देखेंगे कि स्ट्रीट स्टाइल छोले कैसे बनाते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
छोले कुलचे वाले छोले बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सफ़ेद मटर लिया है। इसे मैंने रात भर पानी में भिगो के रखा था। ज़रा सा नमक ले लेंगे, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और ज़रा सा तेल यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इस मटर को उबाल लेंगे, तो इसके लिए इसे प्रेशर कुकर में डाल दें और इसके बाद हम क्या करेंगे, दो कप पानी। तो जितना हम मटर यूज़ करेंगे उसका दोगुना पानी यूज़ करें। फिर हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से मटर जो है वो जल्दी उबल जाएगा। ज़रा सा हल्दी डाल दें और यहाँ पे मैं एक छोटा चम्मच तेल डाल दे रही हूँ। तेल डालने से क्या होता है कि प्रेशर कुकर की जो सीटी है उससे जो पानी बाहर नहीं आता। तब हम इसे मीडियम फ्लेम पे चार सीटी आने तक पकाएँगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और चार सीटी आने तक पकने दें। तो यहाँ पे ये चौथी सीटी लग गई है। मैं यहाँ पे गैस को बंद कर देती हूँ और प्रेशर कुकर को खुद ठंडा हो जाने दें, उसके बाद खोलें। तो यहाँ पे हमारा मटर जो है वो उबल गया है। ये देखिए, थोड़ा सा आप चाहे तो इसे मैश कर लें। तो इसे हम अलग रख देंगे और चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे गैस ऑन करेंगे। इस पे मैंने एक पैन रखा है। पैन के गर्म होते ही तेल डालें। तेल का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ये बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने इतना प्याज डाल दिया है। थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दें और इन दोनों को हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। तो यहाँ पे प्याज को पकने दें। जैसे ही प्याज फ्राई हो जाएगा हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो जितना हमने प्याज यूज़ किया है उतना ही टमाटर डालेंगे। मिला दें इसे। टमाटर को जल्दी पकाने के लिए नमक का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे ज़रा सा नमक डाल दें। टमाटर को हमें दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है प्याज के साथ। तो इसे ऐसे चलाते रहेंगे। जैसे ही टमाटर थोड़े से पक जाएँगे हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे, क्योंकि हमें सूखे मसाले डालने हैं। तो सूखे मसाले में यहाँ पे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ध्यान रहे हमने हरी मिर्च भी डाला है तो लाल मिर्च कम डालें, और लास्ट में ये गरम मसाला पाउडर मिला दे सबको। मसालों को हम थोड़ा सा पका लेंगे, मतलब आधे मिनट या फिर उसे थोड़ा सा कम पकने दें। कवर कर दें इसे। थोड़ी देर बाद हम देखेंगे कि मसाले जो है वो प्याज टमाटर के साथ पक गए हैं। तब हम यहाँ पे उबला हुआ मटर डाल देंगे। तो यहाँ पे ये जो मटर हमने उबाल के रखा है ये डाल दें इसमें। आप चाहें तो इसका टेक्सचर थोड़ा सा स्मूथ बनाने के लिए इसे ऐसे मैश कर दें। फिर हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है दोनों, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो अगर आपके पास है तो यूज़ करें। मिला दें इन दोनों को।
तो यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। तो ध्यान रहे कि नमक मटर को उबालते वक्त भी डाला है तो नमक हिसाब से डालें। नमक को भी मिला देंगे। अब हम इसे ढक के लो फ्लेम पे दो मिनट तक पकाएँगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। दो मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाया मैंने, मिला दे इसे। तो ये जो छोले हैं वो बहुत जल्दी थिक हो जाते हैं तो अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा सा पानी मिला दें, नहीं तो आप इसे ऐसे ही गर्मा गर्म सर्व करें। लास्ट में हम इसमें ये इमली का रस डाल देंगे तो दो बड़े चम्मच इमली का जूस डाल दें। फिर हम इसमें ये इसके ऊपर कटा हुआ प्याज, कटा हुआ टमाटर, जो भी हमने काट के रखा है, ये सारा इसके ऊपर डाल देंगे। धनिया पत्ता डाल दें। बारीक कटा हुआ ये अदरक का स्लाइस में डाल देती हूँ। फिर हम इसके ऊपर थोड़ा सा हरी मिर्च डाल देंगे। तो ये हमारा स्ट्रीट स्टाइल छोले जो है वो रेडी हो गया है। ये देखिए, आप इसे ऐसे ही सर्व करें। अगर आप इसको और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा कसूरी मेथी इसके ऊपर डाल दें। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो जब ये स्ट्रीट स्टाइल छोले हैं तो उसी स्टाइल में इसे सर्व करेंगे। तो मैंने यहाँ पे ये चाट सर्व करने वाली कटोरी ली है, इसमें ये निकाल लेंगे। और वापस सर्व करने से पहले वापस सेम गार्निशिंग हम इसके ऊपर करेंगे। तो जो प्याज है, टमाटर है, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, अदरक सब इसके ऊपर डाल दें ऐसे। तो ये हमारा स्ट्रीट स्टाइल छोले जो है वो रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं एकदम अल्टीमेट लग रहा है। तो इसको हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म कुलचे के साथ। कुलचे की रेसिपी मैंने पहले पोस्ट की है और उसका लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो रेसिपी अगर पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।